हाय फ्रेंड्स, Mona ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो मैं ब्रेड की बहुत अच्छी रेसिपी लेकर आई हूँ, ब्रेड रसमलाई का। ये बहुत टेस्टी बनता है, इसके आगे बाहर का रसमलाई फेल है। एक बार आप लोग बना के खाइए, ट्राई करिए, देखिए एकदम। इसको ठंडा करके भी फ्रीजर में डाल के भी खा सकते हैं, नॉर्मल भी खाया जा सकता है, जैसे भी आप खाना पसंद करते हैं। इसको बनाना बहुत आसान है। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी वाला बटन को प्रेस करें, कमेंट में लिखें मेरी रेसिपी कैसी बनी है। ये हमने तीन ब्रेड लिया है, इसको हम ऐसे दो टुकड़ों में कर दूंगी, जैसा टुकड़ा आप लोग करना चाहें। फिर पैन को गरम करेंगे। इस रेसिपी की सारी चीज़ें देखने के लिए मेरे टाइटल बॉक्स पर क्लिक करें। ये बटर डालें, बटर को फैला लेंगे अच्छे से। ये देखिए, अब एक एक करके ब्रेड हम रख देंगे। मीडियम फ्लेम पे करना है इसको, हाई फ्लेम पे जल जाएगा। फिर थोड़ी देर बाद इसको पलट देंगे, उसके नीचे भी हम बटर लगा देंगे। झटपट में बन जाता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है। सब में बटर डाल डाल के पलट देंगे ताकि वो भी अच्छे से सिक जाए। अभी एक मैं दूध ले ली हूँ बर्तन में, इसमें मैं सौ ग्राम चीनी डाल रही हूँ। ये मेरे तीन सौ ग्राम के लमसम दूध है। इसमें थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पे दूध है। इसमें हम एक चम्मच custard powder घोल के डालूंगी। इससे क्या होगा कि एकदम गाढ़ा हो जाएगा, रसमलाई खाने का मज़ा चार गुना अधिक बढ़ जाएगा। ऐसे ही थोड़ा सा खौला लेंगे इसको हम। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये गाढ़ा होने लगा है। इसमें फ्लेवर के लिए elaichi powder हम डाल रही हूँ। फिर ये जो है एकदम ये सिक गया है, टोस्ट की तरह हो गया है। ऐसे ही डाल देंगे नीचे, परत दर परत, हाँ, उस पर से हम ये रबड़ी वाला दूध डालते जाएंगे। फिर इसको डालेंगे, फिर बहुत लाजवाब टेस्टी बनता है। ऐसे ही करके सबको कर लेंगे।
बहुत अच्छा लगता है खाने में। आपके घर में कोई गेस्ट आए, झटपट में बनाइए, दीजिए, बहुत तारीफ़ पाएँगे। फिर इस पर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट मैं डालने वाली हूँ, जो कि घिस ली हूँ बादाम को। तो अच्छे से इसको ऐसे कर देंगे। उसके बाद खाइए, पीजिए, एंजॉय करिए। Thank you so much.